साइट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें फ्लेम मीडिया और इसके बाद बैल आइकन गो प्रेस करें ताकि सबसे पहले आपको मिलें एक्स्क्लोसिव खबरें कहने वाले बिल्कुल सच कहते हैं कि कर्मो कफल इसी धर्ती पर भुगतना पड़ता है ये बिल्कुल सच है और इसका जीता जाकता सबूत है समरसिंग् आकाइशा दूबे को टॉर्चर करना, पैसे हडपना, मारना, पीटना, ब्लैकमेल करना, इन सब कर्मो कफल पाने के लिए समर सिंग को अब तयार रहना चाहिए, क्योंकि कोट के फैसले से आकाइशा दूबे की मा के साथ ही लाखो फैंस की भी पहली जीत हो गई है, जी हाँ स सिला कोट ने सारनाथ पुलिस के हवाले कर दिया है, पांच दिन की पुलिस रिमांड पर समर सिंग को दिया गया है, अब रिमांड पर पुलिस कैसे सच उगलवाती है, ये तो आप होर हम सभी जानते हैं, तो अब समर सिंग को अगले पांच दिन अपनी कमर की सिकाई के लि और वीडियो को भी शेयर करें तो आकांशा दुबे की मा की कोट में पहली जीत हुई है आकांशा की मा चाहती थी कि समर सिंग से पुलिस कड़ाई से पूशताच करें मगर गिरफतारी के बाद ऐसा हो नहीं पाया क्योंकि पहली ही पेशी के बाद समर सिंग को जेल भेज दिया गया मगर अब कोट ने नया फैसला सुनाते हुए समर सिंग की मुश्किले बढ़ा दी है और समर सिंग को पुलिस की कस्टडी में सोब दिया है अब 13 अप्रेल की सुबह 10 बजे से लेके 17 अप्रेल की शाम 5 बजे तक की पुलिस रिमांड की मंजूरी फिलहाल दी गई है इसका मतलब ये है कि समर सिंग 4 दिन 7 घंटे पुलिस की कस्टडी में रहेगा मतलब करीब करीब पाँच दिन समर सिंग को पुलिस की रिमांड में रखा जाएगा अब कोट का ये फैसला सुनते ही समर सिंग की हालत खराब हो गई क्योंकि समर सिंग अच्छी तरीके से जानता है कि पुलिस की रिमांड का मतलब क्या होता है कैसे वहाँ पर डंडे के जोर पर सचोगलवाया जाता है दरसल समर सिंग कोट में पेशी के लिए फिजिकली नहीं गया था बलकि वीडियो कॉनफरेंसिंग के जरिये समर सिंग की कोट में पेशी हुई थी यानि कि समर सिंग जेल में ही था और जेल से वी सी के जरी एक कोट में पेशी हुई थी अब समर सिंग को लग रहा था कि कोट ने वीडियो कॉनफरेंसिंग की पेशी की परमिशन दे दी तो पुलिस कस्टडी ना देने की बात भी शायद मान लेगी मगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ कोट ने इस मामले की सुनवाई तो पहले ही पूरी कर ली थी अब 12 अपरैल को सिर्फ फैसला दिया और कहा कि 13 से 17 अपरैल तक समर सिंग को पुलिस की रिमांड में रखा जाएगा पुलिस आरोपी से केस से जुड़े सभी तर्थ्यों को जानने के लिए पूरी तरह आजाद है अब ये बात सुनते ही समर सिंग बुरी तरह रोने लगा कोट के सामने गिड़ गिड़ाने लगा पुलिस का कहना है कि समर का मोबाइल बरामत किया जाना बेहत जरूरी है इसके अरावा समर के लखनव और मुंबई इस्दित आफिस जाकर उसके और आकांशा के बीच हुए वित्य लेंदेन फिल्मों की डील से जुड़े सभी कागजों का बरामत होना बेहत जरूरी है अब रिमान का विरोध कर रहे समर सिंग के वकील अनुष यादव आशी शिंग और विकास यादव ने कूप दली ले दी और रिमान को कैंसल करवाने की भी कोशिशे की अधिवक्ताओं ने कहा कि समर की गिरफताली मोबाईल की लोकेशन की मदद से हुई है तो मोबाईल को बरामत करने की जरूरत कैसे आन पड़ी वही समर के वकीलों ने कोट में कहा कि समर और आकाशा के बीच हुए वितिय लेंदेन और फिल्मों के करार संबंदी कागजात हमारी तरफ से उपलब्द कराए जा रहे हैं ऐसे में समर सिंग को सारनाथ पुलिस के हवाले किया जाने का कोई ओचित्ते नहीं है अब समर के वकील कोट में बोलते रहे, मिननते करते रहे, दलीले देते रहे अगर कोट ने वकीलों की बातों को दरकिनार करते हुए समर सिंग को सारनाथ पुलिस के हवाले कर दिया फिल्हाल तो कोर्ट ने 5 दिन की रिमांट दी है मगर सारनाथ पुलिस को पूरी उमीद है कि रिमांट कोर्ट की तरफ से बढ़ा दी जाएगी क्योंकि पुलिस को समर सिंग को लेकर लखनौ मुंबई जैसी जगहों पर जाना है जिसमें वक्त भी लगता है अब 13 अप्रेल की सुबह 10 बजे सारनाथ पुलिस जिला जेल जाएगी और समर सिंग को अपने साथ अपनी रिमांट में अपनी कस्टडी में लेकर आएगी और उसके बाद समर सिंग से असली पूशताश का दौर शुरू होगा अब जहां कोड का फैसला अकांशा की मा और अकांशा की फैस के लिए रहाती खबर लेकर आया वहीं समर सिंग और उसके समर्थों को को कोड की फैसले से बड़ा जटका लगा है तो आपका क्या मानना है क्या पांश दिन में पुलिस समर सिंग से सच उगलवा पाएगी क्या पुलिस के डंडों के आगे समर सिंग को सब कुछ बताना ही पड़ेगा आप भी अपनी राइक कमेंट बॉक्स में जरूर दें और वीडियो को भी शेयर करें तो आपकांश दुबे की मौत की मिस्टरी ट्रिपल एस में उलज कर रह गई है समर सिंग संजे सिंग और संदीप सिंग भोजपुरी सिंगर और आपकांश के साथ रिलेशनशिप में रहने वाले समर सिंग को पुलिस पकड़ चुकी है समर सिंग अब कानून के शिकंजे में हैं कई दिनों की फरारी के बाद समर सिंग को वारानसी पुलिस ने गाजियाबाद से गिरफतार कर लिया और इसकी वज़े है आकांशा दूबे की मा मधू दूबे के वो सवाल जिसका जवाब वारानसी पुलिस के पास है ही नहीं दरसर आकांशा दूबे की मा ने वारानसी पुलिस से पूछा है कि उन्होंने होटल का CCGV पूरा क्यों नहीं दिखाया आकांशा के साथ संदीब सिंग आते तो दिख रहा है कमरे में जाते भी दिख रहा है मगर उसका कमरे से बाहर वापस आने का या होटल से बाहर निकलने का कोई वीडियो क्यों नहीं है आकांशा की मा का आरोप है कि संदीप सिंग उस रात को होटल से बाहर गया ही नहीं था अगर गया होता तो वीडियो होना चाहिए आकांशा की मा का आरोप है कि संदीप सिंग भी समर सिंग से मिला हुआ है और वो उसी के इशारे पर काम करता है इसलिए आकांशा पार्टी से जब अरुन पांडे की गाड़ी में आ रही थी तो संदीप सिंग ने आकांशा को अपनी गाड़ी में बिठा लिया जरूर उसके दिमाग में कोई पहले से साजिस थी, कोई पहले से प्लान था वरणा वो बीच रास्ते में इतिनी बड़ी अदाकारा की कार को क्यो बदलवाता और कमरे के अंदर जाने का उसका मकसद क्या था ये आकांशा दुबे की मा वारा नसी पुलिस से पूछ रही है आकाईशा की मा का कहना है कि पुलिस इस मामलेवे शुरू से ही बेवकूफ बना रही है पुलिस ने ही समर सिंग और संजय सिंग को सरक्षन दे रखा है और संदीप सिंग को भी पुलिस ही बचा रही है आकाईशा की मा मधु दूबे ने बहुत बड़ा आरोप लगाते हुए कहा है कि समर सिंग की तरफ से वारानेसी पुलिस को 2 करोड रुपे मिले हैं तभी तो समर सिंग की गिरफतारी नहीं की गई थी वो तो यूपी के मुख्य मंतरी की लतार के बाद वारानेसी पुलिस को समर सिंग को गिरफतार दिखाना पड़ा पुलिस ने खुद ही छिपा रखा था वरना यूपी के सी एम की डाट पड़ते ही इतनी जल्दी समर सिंग पुलिस के हाथ कैसे लग गया आकाईशा की मा का कहना है कि संजे सिंग को भी पुलिस नहीं छिपा रखा है पुलिस तो दो करोड के बदले काम कर रही है पुलिस को किसी की मौत से कोई मतलब नहीं है सिर्फ मोटी रकम से मतलब है आकाईशा की मा का कहना है कि मेरी बेटी तो जा चुकी है और अब गुनेगार हमारे परिवार को धमका रहे हैं मधुदूबे का आरोप है कि जब तक संजे सिंग भी बाहर रहेगा हमें रोज धमकिया मिलती रहेगी हमारी जान को हमेशा खत्रा रहेगा हो सकता है कि हमारे साथ भी कुछ अन्होनी हो जाए मधु दूबे का आरोप है कि पुलिस के साथ ही सारनात के होटल के लोग भी मिले हुए हैं उनको भी समर सिंग ने पैसे के दम पर खरीद रखा है तभी तो होटल वालों ने सिर्फ संदीब सिंग के आने का CCTV वीडियो दिया है अगर होटल वाले सच बोल रहे हैं तो फिर संदीब सिंग के होटल से बाहर जाने का फुटेज क्यों नहीं है आकाईशा की मा का आरोप है कि संदीब सिंग सिर्फ 17 मिनिट नहीं रुका था बलकि मेरी बेटी की मौत का पूरा तमाशा देखने के बाद ही होटल से बाहर गया था अम माना जा रहा है कि पुलिस संदीब सिंग पर जल्द ही शिकंजा कर सकती है और जैसे ही पुलिस को समर सिंग की कस्टडी मिलेगी संदीब सिंग से भी दो बारा पूशताच की जाएगी वहीं इधर वारानसी जिला कोर्ट ने समर सिंग के पुलिस रिमांड के मामले पर सुनवाई पूरी कर ली है और फैसले को अपने पास स्तुरक्षित रखा है जिसे कोर्ट की तरफ से जल्द ही बताया जाएगा मगर तय माना जा रहा है कि समर सिंग की कस्टडी पुलिस को मिल कर रहेगी और अगर पुलिस सही तरीके से इमांदारी से समर सिंग से पूशताच करती है तो अकाइशा की मौत का राज खुलने में जरा भी देर नहीं लगेगी क्योंकि पुलिस के डंडे के आगे तो गूंगे भी बोल पड़ते हैं और समर सिंग तो गूंगा नहीं बलकि गायक है सिंगर है तो पुलिस के डंडे अगर पड़े तो समर सिंग भी बोल पड़ेगा और सच अपने आप सामने आ जाएगा तो आपका आकानशाद दूबे की मा के आरोपों पर क्या कहना है क्या मधू दूबे का सवाल बिल्कुल सही है कि संदीब सिंग के होटल से बाहर जाने का फुटेज क्यों नहीं है संदीब सिंग उस रात होटल से बाहर गया भी था या नहीं आप भी अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दे और वीडियो को भी शेयर करें